हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class seventh science chapter ten respiration in organism. Previous videos में हमने रेस्पिरेशन के बारे में देखा था, जिसमें हमने मेनली जो डिस्कस किया था aerobic and anaerobic respiration discuss किया था कि एरोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है और एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है। इसमें आ, आ, मतलब एक और टाइप ऑफ रेस्पिरेशन देखा था जिसमें हमने लैक ऑफ ऑक्सीजन का देखा था कि यदि मसल सेल्स के अंदर ऑक्सीजन की कमी रहती है तो उस वक्त क्या होता है। तो ये सब जो है हमने इनके टाइप्स देखे थे। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अब जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है ब्रीथिंग। तो नेक्स्ट प्रोसेस जो है ब्रीथिंग। हम जानते हैं रेस्पिरेशन का एक पार्ट है ब्रीथिंग, क्योंकि हमने देखा था रेस्पिरेशन जो है वो दो तरह से होता है, पहली ब्रीथिंग के थ्रू और दूसरा सेलुलर रेस्पिरेशन या जिसे हम ऑक्सीडेशन बोलते हैं। तो हम देखते हैं, close your nostrils and mouth tightly and look at the watch. अपने मुंह और नाक को अच्छे से टाइटली बंद कर देना है, ऐसे कि अंदर बिल्कुल भी एयर ना जाए, और घड़ी की तरफ देखना है। What did you feel after some time, आपको कुछ समय बाद कैसा महसूस होगा। How long were you able to keep both of them closed, आप कितने समय तक इसको बंद करके रह सकते हो। Note down the time for which you could hold your breath, और आप उस टाइम को नोट करें आप जितनी देर सांस रोक सकते हो, है ना, अपनी सांस को रोक सकते हो, वो टाइम नोट करना। So now you know that you can not survive for long without breathing. तो आप ये देखेंगे कि आप बहुत लंबे समय तक हम इस तरह से नहीं रह सकते हैं। अगर हम अपनी नाक और मुंह दोनों बंद कर लें तो हम बहुत लंबे समय तक बिना ब्रीथ किए नहीं रह सकते हैं। Breathing means taking air rich in oxygen and giving out air rich in carbon dioxide with the help of respiratory organ. Breathing का मतलब क्या होता है? एयर जिसमें मेनली क्या हो, ऑक्सीजन हो, उसको अंदर लेना, और एयर जिसमें मेनली कार्बन डाइऑक्साइड हो उसको बाहर निकालना। या हम सीधे सीधे बोलें, हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। किसकी मदद से? हमारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन की मदद से। रेस्पिरेटरी ऑर्गन मतलब नॉस्ट्रिल्स हैं, लंग्स हैं, है ना। तो ये हमारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं जिसकी मदद से हम इनटेक ऑफ ऑक्सीजन, है ना, और उसके बाद हम जो है give out for carbon dioxide करते हैं। The taking of air rich in oxygen into the body is called inhalation. ये टर्मिनोलॉजी याद रखिएगा। ऑक्सीजन रिच एयर का बॉडी में अंदर जाना कौन सी प्रोसेस कहलाती है? इनहेलेशन कहलाती है। क्या कहलाती है? इनहेलेशन। ऑक्सीजन रिच एयर का बॉडी के अंदर जाना इनहेलेशन कहलाता है। And giving out of air rich in carbon dioxide is known as the exhalation. और वो एयर जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है उसको बॉडी से बाहर निकालना क्या कहलाता है? एक्सहेलेशन। मतलब हम ब्रीथिंग बोल सकते हैं, दो प्रोसेस मिलके कंप्लीट करती हैं।
पहला इनहेलेशन, दूसरा है एक्सहेलेशन। हमने यदि इनहेलेशन और एक्सहेलेशन वर्ड का यूज़ कर लिया तो वो कंप्लीट चीज़ों को डिफाइन कर देता है। It is a continuous process which goes on on all the time and throughout the life of an organism. ये जो प्रोसेस है ब्रीथिंग की, वो कंटिन्यू प्रोसेस है जो कि हर वक्त लाइफ जब तक है तब तक ये होती रहती है। The number of times a person breathes in a minute is term as the breathing rate. और वो जितने टाइम में एक पर्सन ब्रीथ करता है, सांस लेता और छोड़ता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ब्रीथिंग रेट बोला जाता है। During breathing inhalation exhalation take place alternately. Breathing के दौरान इनहेलेशन और एक्सहेलेशन अल्टरनेटिवली होता है, ऑब्वियस बात है, एक बार सांस अंदर ली जाएगी, दूसरी बार सांस निकाली जाएगी। अब breathe means one inhalation plus one exhalation, तो हम ब्रीथ को बोल सकते हैं एक बार सांस लेना और एक बार सांस छोड़ना। Would you like to find out your breathing rate, क्या आप अपना ब्रीथिंग रेट निकालना चाहेंगे? Do you want to know whether it is constant और it's change according to the requirement of oxygen by the body. क्या ये कांस्टेंट रहता है, मतलब ब्रीथिंग रेट हमेशा एक जैसा रहता है या हमारी बॉडी की जैसी रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से चेंज होता जाता है। Let us find out by doing the following activity. तब हम एक एक्टिविटी के थ्रू ये समझेंगे कि ब्रीथिंग रेट कांस्टेंट रहता है या according to the body change होता जाता है। तो activity 10.0, generally we are not aware that we are breathing. हम अवेयर नहीं होते, हम सांस ले रहे हैं, हमें इसके लिए कोई एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते हैं। कोई भी काम कर रहे हैं कंटिन्यू बॉडी में ब्रीथिंग चलती रहती है और हम ऐसे अवेयर भी नहीं होते, अच्छा अब हमने सांस ली, ठीक है अब हम छोड़ देते हैं, ऐसे कुछ अवेयरनेस होती है क्या बॉडी के अंदर? नहीं होती है। मैं अभी पढ़ा रही हूँ, बोल रही हूँ तो भी ब्रीथिंग हो रही है, आप सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो भी ब्रीथिंग हो रही है, खा रहे हैं, चल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, ब्रीथिंग कंटिन्यू बॉडी में होती रहती है और we are not aware for this. However if are if you try you can count your rate of breathing, breathe it and out normally. आप यदि अपने ब्रीथिंग रेट को काउंट करना चाहते हैं तो नॉर्मली सांस अंदर और बाहर लेते रहिए। Find out how many times you breathe in and breathe out in a minute. अब उसको काउंट करना है, एक मिनट में कितनी बार सांस ली आपने और कितनी बार छोड़ी। मतलब ये नॉर्मली, आपको ऐसे नहीं कोई उसके लिए एफर्ट्स लगा के या कुछ ऐसे नहीं, नॉर्मली आप जैसे ले रहे हो बस उसे लेते रहो और काउंट कर लो। Did you inhale the same number of times as you exhaled? Now count your breathing rate, number of breaths per minute after brisk walk and after running. अब आपने क्या उस सेम नंबर से एक्सहेल आउट किया ये देखना है, है ना। जितनी बार इनहेल किया उतनी बार ही एक्सहेल होगा। अब उसके बाद आप यदि चल रहे हैं तब भी क्या आपका ब्रीथिंग रेट वही है, आपने रन किया तो भी आपका ब्रीथिंग रेट वही है, तो ये आपको काउंट करना है। Record your breathing rate as soon as you finish and all, uh, also after complete rest. ये सब कंप्लीट करने के बाद भी आपको अपना ब्रीथिंग रेट काउंट करना है और जब आप रेस्ट कर रहे हो उस वक्त भी। Tabulate your findings and compare your breathing rates under the different condition with those of your classmates. अब आपको ये पूरा टेबुलेट कर देना है कि जब आप नॉर्मली बैठे हैं तब कैसा है, रेस्ट कर रहे थे तब कैसा है, वॉक कर रहे थे तब कैसा है, दौड़ रहे थे तब कैसा, दौड़ने के बाद कैसा है। तो ये सब आपको टेबुलेट करना है और फिर अपने क्लासमेट्स के भी उससे, अ, कंपेयर करना है कि आपका ज़्यादा है, आपके क्लासमेट्स का ज़्यादा है या दोनों का सेम है। तो ये सब चीज़ें आपको देखना है। From the above activity you must, uh, have realise that whenever a person needs extra energy he or she breathes faster. अब ये करने के बाद आप ये समझ जाएंगे कि जब भी किसी व्यक्ति को एक्स्ट्रा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तो वो तेज़ी से सांस लेने लगता है। As, as a result more oxygen supplied to our cells, और इसके कारण क्या होता है, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ जाती है। It's steep up speeds up the breakdown of food and more energy is release. अब ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगी तो फूड का ब्रेकडाउन तेज़ी से होगा और एनर्जी भी ज़्यादा रिलीज होगी। Does this explain why do feel hungry after a physical activity? इसलिए जब आप कोई ऐसे फिजिकल एक्टिविटी करते हो, खेल के आते हो, है ना, कुछ भी इस तरह का दौड़ के आते हो या साइकिलिंग करते हो, कोई गेम्स वगैरह खेल रहे हो, तो उस वक्त उसके बाद आपको भूख ज़्यादा लगती है। ठीक है, अब इसके बाद का हम ये टेबल और ये सब जो नेक्स्ट एक्टिविटी है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे मैसेज करके, कमेंट करके पूछ सकते हैं। आ, एक बार चैप्टर जरूर रीड करिएगा। Keep study, keep watching. Thank you so much.